नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। UPSSSC PET से एक और नई भर्ती आपकी आ गई है स्टेनो की। जो बच्चे स्टेनो कर रहे हैं, स्टेनो को आती है, उनके लिए एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है। अगर देखा जाए तो स्टेनो के लिए एक लोक सेवा आयोग में भी भर्ती आने वाली है इसी महीने में, और आपके पीईटी के थ्रू अगर आपने पीईटी दिया है तो स्टेनो वालों के लिए अच्छी खासी पद हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो इसमें वही बच्चे अप्लाई कर सकते हैं जिनको स्टेनो आता है, सभी लोग तो करेंगे नहीं। तो जाहिर सी बात है कि ये पद कितना है, इसकी आहारता क्या है, फॉर्म कब से फिल करना है आपको, ये सब डिटेल जो है मैं आपको बता रहा हूं। तो जैसे अगर आप बात करें कि यहाँ पे आपकी जो फॉर्म फिलिंग है, थोड़ा सा मैं ब्राइटनेस इसका कम करता हूँ तो ऑलरेडी कम है। तो जो फॉर्म फिलिंग है आपका, विज्ञापन आज ही आया है आपका सत्रह तारीख से, ऑनलाइन आवेदन इसका सत्रह दस दो हजार तेईस से है, ये ध्यान रखिएगा। अक्टूबर में है विज्ञापन, विज्ञापन अभी आया है, लेकिन इसका ऑनलाइन आवेदन आपका और शुल्क जमा करने की प्रारंभ होने की तिथि है सत्रह अक्टूबर। ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा आवेदन सबमिट करने की अंतिम तिथि है छह ग्यारह, मतलब नवंबर। अभी अगले महीने में इसका फॉर्म ओपन होगा, अभी सिर्फ आपका विज्ञापन आया हुआ है, ये ध्यान रखिएगा। संशोधन पंद्रह ग्यारह तक खुलेगा, ये ध्यान रखिए। अब यहां पर हम बात करते हैं कि ये आंसू लिपिक आप देख रहे हो स्टेनो की, क्या बोला है, आंसू लिपिक की भर्ती है। टोटल दो सौ सतहत्तर पद हैं, सामान्य चयन दो सौ तैंतीस, विशेष चयन के चौवालीस पद हैं इसमें। और बोला गया है कि जो पीईटी दिए हैं, ये भाई सिंपल सी बात है, जितने भी यूपी ट्रिपल एस सी में भर्ती आ रही है सब पीईटी के स्कोर पे है। तो ये भी पीईटी किससे, पीईटी 2022 में अगर आपके स्कोर है और आपको स्टेनो आती है, ठीक ठाक स्कोर पाए हो, देखो अप्लाई तो सब कर रहे हैं जिसको स्टेनो आती हो, क्योंकि जितने नंबर ऑफ कैंडिडेट होंगे उसी अकॉर्डिंग आपको बुलाया जाएगा। तो ठीक है, वो तो डिपेंड करता है। कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनके स्टेनो नहीं आती तभी भी फॉर्म भर देते हैं, सोचते हैं सीख लेंगे। इतना आसान टास्क थोड़ी होता है स्टेनो सीखना। स्टेनो सीखने में साल लग जाते हैं और स्पीड लाने में लग जाएंगे समय, तो ये ध्यान रखिएगा। तो जिनको आती है वो अच्छे से इसका प्रिपरेशन करो, आपको ये नहीं देखना है कि फॉर्म कितना भरा पड़ रहा है। हाँ, थोड़ी सी ये दिक्कत हो जाती है जिनको स्टेनो नहीं आती है, अगर स्कोर अच्छे हैं तो वो अप्लाई करेंगे तो वो गलत बात है भाई, नहीं करना चाहिए आपको। अगर आपको स्टेनो नहीं आ रहा है और आपके मार्क्स अच्छे हो, आप सोच रहे हो फॉर्म भर दें, तो आप बस मेरिट को बढ़ा रहे हो, ऐसा मत करिएगा। जिन्हें जो आहारता रखते हैं वही फॉर्म को डालिएगा, ठीक है। आप भी जानते हो कि आज के समय में बेरोजगारी कैसी है। अगर आप कहीं और सेलेक्टेड हो, किसी और में आपका शॉर्ट लिस्टिंग हुआ है तो फिर दूसरे की जो सीट है उसके लिए भी ख्याल रखिए कि अगर आपको आहारता फुलफिल नहीं करते हो, अगर आपको स्टेनो आती, आपको सब कुछ होता, तो मैं नहीं कहता कि आप लोग ऐसा आप फॉर्म डालो, लेकिन अगर आप नहीं आहारता रखते उसके बाद भी आप फॉर्म डाल रहे हो, आपके स्कोर भी अच्छे हैं, तो आपका स्कोर क्या करेगा, उन बच्चों को नुकसान देगा जिनको स्टेनो आती है, क्योंकि आपकी वजह से हो सकता है आप जैसे कई लोगों की वजह से कट ऑफ ऊपर चली जाती है। ये ध्यान रखिएगा, ये पीईटी का डीमेरिट है। इसीलिए पीईटी में हम सब चाहते हैं, आप लोग भी कई बार मांग किए हो कि एक कॉमन कट ऑफ कर दिया जाए, कॉमन कट ऑफ हो जाएगा तो सबसे बेहतर रहेगा। तो यही सब चीजें बात की गई है कि आपका ये चीजें बाकी जो पीईटी में बेसिकली होता है वो सब चीजें हैं। यहाँ पर आवेदन करने की प्रक्रिया है, सब डोमिसाइल सर्टिफिकेट, फोटो सिग्नेचर, ये सब चीजें तो आपकी वही सब है। अब हम आते हैं यहाँ पर आवेदन का शुल्क पच्चीस रुपया लिया ही जाता है, आप सब देख रहे हो, वो सब कुछ सेम है जितने भी आपके निकलते हैं। यहां पर हम बात करते हैं कि देखो किसमें किसमें है जो आपके स्टेनो का पद है। सिंचाई और जल संसाधन विभाग उत्तर प्रदेश में है, लेवल फाइव का है, अट्ठाईस ग्रेड, ग्रेड पे की जॉब ही है, ठीक है। उसके बाद से आपका देखो किसमें है, दिव्यांगजन सशक्तिकरण, सशक्तिकरण विभाग उत्तर प्रदेश, राज्य उपभोक्ता विवाद प्रतितोष आयोग उत्तर प्रदेश, वन एवं वन्यजीव विभाग में है, कृषि विभाग में है, विद्युत सुरक्षा उत्तर प्रदेश शासन लखनऊ में है, ठीक है। यूपी प्रोजेक्ट कॉर्पोरेशन लिमिटेड में भी आपका स्टेनो का पद है। तो सब अलग अलग जगहों पे अलग अलग पोस्ट है, कैटेगरी वाइज यहाँ पर पोस्ट दिया गया है। ईडब्ल्यूएस में किसमें है, कितना है, ओबीसी में क्या है, ठीक है, ये सब पोस्ट का वो दिया गया है, वो आप डिटेल देख सकते हो। अब हम लोग थोड़ा सा बेसिकली आपके आहारता क्या रखनी है आपको उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि कौन से लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। सिंपल सी बात है, यहां पर बोला गया है अनिवार्य अर्हता में उत्तर प्रदेश सरकार, अ, सरकारी विभाग आशुलिपिक संवर्ग सेवा नियमावली 2014 दिनांक 6 जून 2014 के भाग 4 नियम 10 के अनुसार सेवा में आशुलिपिक पद पर सीधी भर्ती के लिए अभ्यर्थी के निम्नलिखित अर्हताएं होने आवश्यक है। पहला क्या है, माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश में इंटरमीडिएट की परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त, मतलब आपका इंटरमीडिएट या उसके समकक्ष जो भी होता हो आप पास हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ आशु लेखन मतलब स्टेनो आपका और हिंदी टंकण में अस, ये देखो स्टेनो का क्या है, 80 शब्द प्रति मिनट, ठीक है, ये स्टेनो की है, स्टेनो स्पीड 80 का होना चाहिए और टाइपिंग आपकी जो होनी चाहिए, कैसी टाइपिंग, हिंदी की टाइपिंग होनी चाहिए। यूपी ट्रिपल एस सी है तो मंगल इंस्क्रिप्ट ही मानेगा, तो 25 शब्द प्रति मिनट आपकी हिंदी की टाइपिंग होनी चाहिए और स्टेनो आपका 80 वर्ड पर मिनट का होना चाहिए। और तीसरी अर्हता क्या बोला है कि डोएक सोसाइटी द्वारा संचालित ट्रिपल सी पाठ्यक्रम आवश्यक उत्तीर्ण होना चाहिए। ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट है तभी आप अप्लाई कर सकते हो।
और फॉर्म के लास्ट डेट तक होना चाहिए। लास्ट डेट से पहले का अगर सर्टिफिकेट है आपके पास, अभी अभी भी अगर किसी ने नहीं किया है तो नवंबर तक जाएगा, अभी भी ट्रिपल सी आप पास कर सकते हो, ये ध्यान रखिएगा। हाँ, अब इसके बाद जिसके पास ट्रिपल सी नहीं है तो यहां पर समकक्ष जो आहारता है, साफ साफ बोला गया है, माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश द्वारा संचालित कंप्यूटर पाठ्यक्रम या, ठीक है, मतलब अगर आपने टेन प्लस टू में माध्यमिक शिक्षक द्वारा कोई कंप्यूटर का कोर्स जो कराया जाता है वो पाठ्यक्रम किया गया हो, अगर वो आपने किया है, या आप सरकार द्वारा उसके समकक्ष कोई भी मान्यता प्राप्त, मैंने कोई भी डिप्लोमा जो ट्रिपल सी के समकक्ष निकाला गया था। अब कहोगे सर बीटेक है, बीसीए है, तो भाई आप समकक्ष हो, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बीटेक, बीसीए, कोई पीजीडीसीए किया है, ठीक है, तो गवर्नमेंट के संस्थान से अप्रूव वाले संस्थान से अगर आपने छह महीना या छह महीना से ज्यादा का कंप्यूटर कोर्स किया है तो आप ट्रिपल सी के इक्विवेलेंट माने जाओगे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। बाकी सब चीजें वही हैं कि आपको अगर सेना में हो तो प्रेफरेंस दिया जाएगा, आपका एनसीसी है तभी भी प्रेफरेंस दिया जाएगा, वो सब चीजें हैं। एज की बात करें तो आयु क्या है आपकी, 18 वर्ष से 40 साल की आयु आपको यहां पर लिया गया है। चयन का आधार क्या होगा आपका, देखो वही बोला है कि क्या क्या होगा। हाँ, यहां पर देखिए, लिखित परीक्षा है तो परीक्षा योजना और पाठ्यक्रम जो होगा आपके जल्दी ही समय पर वेबसाइट पर निकाल दिया जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद से हम्म, तो लिखित तो परीक्षा होगा, लेकिन अभी उसका वो नहीं आया है डिटेल की सिलेबस आपका क्या क्या होगा, बाकी चीजें आप देख लीजिएगा, कोई वो नहीं है। हाँ, उसके बाद से आपका सर्टिफिकेट का पूरा वो दिया गया है, और जब ये किया गया है तो सेकेंड फेज आपका जब होगा, लिखित परीक्षा हो जाएगी आपकी, ठीक है, जब आपका रिटन एग्जाम हो जाएगा, रिटन एग्जाम मतलब ऐसा नहीं एमसीक्यू बेस्ड ही होगा, ये ध्यान रखिएगा। और दूसरा जो आपका होगा स्टेनो और टाइपिंग होगा, स्टेनो और टाइपिंग ये आपका स्किल टेस्ट होगा, ये क्या होगा आपका स्किल टेस्ट होगा, ये ध्यान रखिएगा। तो ये चीजें हैं, आपका एक एग्जाम होगा, फिर आपका स्किल टेस्ट होगा, तो इन सब की डिटेल जानकारी मिलेगी। अभी सिर्फ विज्ञापन आया है, जब फॉर्म फिलअप होगा, शॉर्ट लिस्टिंग होगी, अभी फॉर्म अप्लाई करोगे अक्टूबर से, फिर शॉर्ट लिस्टिंग आएगी, कट ऑफ बनेगी आपकी, फिर एग्जाम होगा। तो मतलब ओवरऑल प्रोसीजर में अभी काफ़ी टाइम लगेगा, और ऊपर से यूपी ट्रिपल एस सी है तो आप सब जानते हो कि कितना समय लगेगा। लेकिन मेरी यही सभी से आग्रह है, जो बच्चे आहारता रखते हैं वही फॉर्म डालिएगा, जिनके पास आहारता ना हो वो फॉर्म मत डालिएगा, क्योंकि आपकी वजह से हो सकता है कि दूसरे के घर में नौकरी मिल जाए, ठीक है। तो ये ध्यान रखिए। तो जिनको भी स्टेनो आ रही है, टाइपिंग आ रही है, आप लोग बस एक ध्येय बना लें, आपके स्कोर ठीक ठाक हैं ऑलमोस्ट, तो आप इसके लिए भी आप प्रिपरेशन जारी रख सकते हैं। बाकी कई चीज़ें तो आपकी सेम ही रहेंगी, जीएस आपको पढ़ना ही है, हिंदी पढ़ना ही है, रीजनिंग एक चीज़ें, ये पार्ट तो आपका सेम ही रहेगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अब नंबर ऑफ क्वेश्चंस पे डिपेंड करता है किस पार्ट के कितने रहेंगे, लेकिन यूपी ट्रिपल एस सी के जो सिलेबस होता है बेसिकली कि आप हिंदी वही पढ़ते रहो जो सिलेबस में मैक्सिमम एग्जामों में हिंदी का होता है यूपी ट्रिपल एस सी का, रीजनिंग आप पढ़ते रहो, ठीक है, रीजनिंग का सिलेबस आप देखते रहो, हिंदी हो गया, रीजनिंग हो गया और जीएस वाला पोर्शन हो गया, ये चीज़ तो आप अच्छे अभी से आप चीज़ें स्टार्ट कर दो। बाकी कोई दिक्कत है, समस्या है इसको लेकर, ठीक है, तो आप कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके समस्याओं का समाधान किया जाए। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए।